नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विन्या और एक बार फिर से आपका welcome है आपके ही चैनल पर। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं गर्मियों के super hardy permanent flowering plant जो आपके garden को पूरा रंगों से भर देंगे। और ये जो प्लांट है ना, एक बार लाने के बाद आपके garden में सालों साल बने रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं वो कौन से हैं प्लांट। तो सबसे पहला जो मेरा फेवरेट प्लांट है देखिए ये है जेट्रोफा। जेट्रोफा बहुत ही खूबसूरत गर्मियों का प्लांट है और इसके जो फ्लावर है देखिए बंच में आते हैं छोटे-छोटे, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, रेड कलर के हैं ये। तो आपके garden को बिल्कुल रंगों से भर देते हैं। तो जेट्रोफा को आप अपने garden में ज़रूर से ज़रूर ऐड करें। और जो दूसरा जो मेरा प्लांट है देखिए ये है टिकोमा। तो टिकोमा की देखिए ये वाली वैरायटी बहुत ही खूबसूरत लगती है, छोटे-छोटे फ्लावर है और डार्क ऑरेंज कलर के जो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर से ज़रूर अपने garden में ऐड करें। तो ये जो प्लांट है मैं पिछले साल लाई थी और अब देखिए कितना काफ़ी घना और बड़ा हो गया है। जो तीसरा मेरा मोस्ट फेवरेट प्लांट है गर्मियों का देखिए ये है गुड़हल। तो ये मल्टीपल वैरायटी वाला है, ये काफ़ी खूबसूरत लगता है और देखिए इसमें कलियां कितनी बनी हुई हैं। तो ये प्लांट भी मैं पिछले साल ही लाई थी। और गुड़हल में एक चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है, देखिए जो कलियां हैं ना ये बिल्कुल क्लीन रहनी चाहिए, इसमें मिली बग बहुत ज़्यादा लगता है, अगर इससे बचा लिया तो आपका प्लांट बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करता है। तो एक प्लांट ये भी है, इसी की वैरायटी है देखिए ये। तो इन सब में इंसेक्टिसाइड का छिड़काव किया। और ये जो वैरायटी है देसी है, तो ये देखिए काफ़ी खूबसूरत फ्लावर खिल रहे हैं इसमें, तो ये बहुत ही प्यारी है। और एक ये देखिए ये मिनिएचर वैरायटी है, तो इसमें बंच में फ्लावर आते हैं छोटे-छोटे इस तरीके की। तो गुड़हल की आप ढेर सारी वैरायटी अपने garden में ला सकते हैं। तो ये जो प्लांट है, और इसके अलावा देखिए ये है मेरे ऊपर देख रहे हैं कनेर का ओलियंडर, तो ये पिंक वाली है, काफ़ी खूबसूरत लगती है और काफ़ी बड़ी हो जाती है। देखिए छोटे से पॉट में एक बिल्कुल ट्री का रूप ले, ले लेती है। तो पक्षियों के लिए भी अच्छा है, हमारे लिए भी अच्छा है। जब हम गर्मियों में garden में आते हैं तो काफ़ी ठंडक देता है, इसके नीचे हम खड़े हो सकते हैं, थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो ये मेरा मोस्ट फेवरेट है। और येलो कनेर भी आप लगा सकते हैं, वो इससे भी जल्दी बड़ी होती है। और इसके अलावा आप लगा सकते हैं देखिए बोगनविलिया। बोगनविलिया में आपको ढेरों कलर, ढेरों वैरायटी, ढेरों रंग मिल जाते हैं। तो एक ये वैरायटी देखिए, ये मैंने आपको नहीं दिखाई और ये अब खिली है, तो काफ़ी खूबसूरत लग रही है ये वाली। देखिए काफ़ी सारे आए हुए हैं। एक ये येलो वाला, और जो मैंने आपको पहले दिखाए थे वो उधर रखे हुए हैं, उनकी कटिंग कर दी, वो खिल के जा चुके हैं, अब ये खिल गए हैं।
तो ये क्रम मेरे यहाँ चलता ही रहता है, तो मैं इसको अच्छी तरीके से फर्टिलाइज करती रहती हूँ। इसके साथ भी शेयर करूँगी मैंने क्या डाला था क्या नहीं, कभी नेक्स्ट वीडियो में। और इसके अलावा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, आप लगा सकते हैं अलमंडा। अभी इसमें फ्लावर नहीं आए हैं। अलमंडा येलो कलर का फ्लावर होता है, ये एक वाइन प्लांट है, लेकिन आप इसको घना भी बना सकते हैं। और इसके अलावा देखिए ये है एक और प्लांट, ये है टिकोमा, येलो बेल भी कहते हैं। दूसरी वैरायटी भी मैंने आपको दिखाई, तो ये वाली बहुत ही, उससे भी ज़्यादा हार्डी है ये वाली वैरायटी, और इसका भी प्लांट काफ़ी बड़ा हो जाता है। देखिए गमले में लगा हुआ है और देखिए इसमें अब कलियाँ बननी स्टार्ट हो गई हैं, काफ़ी अच्छे से खिलने वाला है। तो पूरी गर्मी ये आपको बहुत ही बढ़िया फ्लावर देता है और हमारा garden बिल्कुल फूलों से भरा रहता है। ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि हमारे garden में फूलों की कमी है। तो ये प्लांट तो आपको ज़रूर से ज़रूर लगाने चाहिए। इसके अलावा देखिए ये है, और जिसको बिल्कुल भी केयर नहीं करनी है, बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो आप लगाइए यूफोरबिया मिली। बिल्कुल भी टेंशन नहीं है, बस इसे सनलाइट में आप रख दीजिए। पानी अगर देना भी भूल जाते हैं तो भी वो सर्वाइव कर लेता है। इसमें भी आपको ढेरों रंग मिल जाते हैं। तो देखिए छोटे छोटे फूल कितने प्यारे लगते हैं ये। इसमें मैंने बहुत सारे कलर के फ्लावर देखे हैं, तो कोई सा भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए अगर आपको खुशबू वाले प्लांट पसंद है तो ये है गंधराज। तो देखिए इसमें कलियां बननी स्टार्ट हो गई हैं, बहुत ही जल्दी ये खिल जाएगा। तो इसमें बहुत ही प्यारी खुशबू आती है और वाइट कलर का फ्लावर आता है और डबल चांदनी से मिलता जुलता, तो अभी खिला नहीं है देखिए, तो इसको भी आप लगा सकते हैं। और इसके अलावा जो हमारे घर में, सबके घर में अपने आप ही उग जाता है, ये है सदाबहार। तो ये देसी वैरायटी है, बहुत ही खूबसूरत लगती है गर्मियों में, तो इसको ज़रूर से ज़रूर लगाएं। और इसके अलावा अगर आप गुलाब की केयर कर लेते हैं ना, तो गर्मियों में गुलाब भी बहुत अच्छे से खिलता है। तो देखिए ये मेरा बेल वाला गुलाब है और अप्रैल का लास्ट मंथ चल रहा है, तो देखिए इसमें कितनी बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है, मतलब देख के मेरा मन ना ऐसा खुश हो जाता है। तो काफ़ी थोड़ी सी अगर आप केयर करते हैं तो गर्मियों में भी गुलाब बहुत अच्छे से चल जाता है। और मुझे वीडियो बनानी थी तो इस वजह से प्लांट मैंने उधर रखे हुए हैं। इसके अलावा आप लगाइए डबल चांदनी को। डबल चांदनी में इतनी प्यारी खुशबू आती है, देखिए ढेरों कलियां बनी हुई हैं। तो ये super hardy permanent flowering plant है। तो देखिए इतनी प्यारी खुशबू की पूरे आपके garden को महका देती है। तो इसके बाद मैं ये वाला वीडियो बनाने वाली हूँ कि हम मोगरा के और डबल चांदनी के प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ और फूल कैसे पाए, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा आप लगा सकते हैं मोगरा को। ये देखिए इतने सारे कलियाँ आई हुई, ये भी, इसमें भी बहुत प्यारी खुशबू आती है। तो ये थे वो प्लांट। इसके अलावा आप लगा सकते हैं मधुमालती को। गर्मियों में ना प्लांट की कोई सीमा नहीं है, तो सर्दियों वाले तो ऐसे हैं खिल के चले जाते हैं, लेकिन जो गर्मियों के प्लांट होते हैं वो हमेशा हमारे garden में बने रहते हैं। तो मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, आपने देखा होगा सीजनल प्लांट मैं कम लाती हूँ, गर्मियों के हों चाहे सर्दी के हों, लेकिन जो परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है उनको मैं हमेशा लेकर आती हूँ। मेरे garden में लगभग हर तरीके के प्लांट है। इसके अलावा आप एक और प्लांट है ब्लीडिंग हार्ट, उसको भी लगा सकते हैं।
तो ये थे कुछ प्लांट जो आप गर्मियों में अपने garden में लगा सकते हैं और अपने garden को बहुत ही ज़्यादा खुशनुमा और रंगीन बना सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।